नमस्कार ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ आंध्र स्टाइल baingan ki chutney। अब ये इतनी ख़तरनाक लगती है ना, ये पहले ना बैंगन को भूना जाता है, ये आंध्र स्टाइल है। और ये चटनी आप ले लीजिए पराठों के साथ या फिर रोटी के साथ या फिर चावल के साथ, आपको बहुत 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 ही मज़ा आ जाएगा इसे खाकर। बहुत ही चटपटी और मज़ेदार लगती है, तो बिल्कुल भी देर नहीं करेंगे। चलिए आंध्र स्टाइल baingan ki chutney बनाना शुरू करते हैं। उसके लिए चाहिए आपको ये बैंगन। देखिए ये मैंने दो बैंगन ले लिए हैं मीडियम साइज़ के, और देखिए पानी से अच्छे से वॉश कर ले, चार कट लगा ले, चेक भी कर ले कोई कीड़ा वगैरह तो नहीं है। टमाटर भी मैंने दो ले लिए, इस पर भी मैंने कट लगा लिया और पानी से पहले से अच्छे से वॉश कर लिया था। अब इन सारी चीज़ों को हमें सेकना है, तो मैंने गैस को ऑन करके जाली रख दी है और इस पर मैंने दो बैंगन, दो टमाटर, एक लहसुन की पूरी कली मैंने रख दी है। अब देखिए इस तरह से पलटते हुए सभी चीज़ों को हमें अच्छे से सेक लेना है। ऊपर से ये काली काली हो जाए ना इसकी सारी स्किन पूरी, देखिए अच्छे से आपको इसे भूनना है। तो डायरेक्ट गैस पर ना भूनें, उससे आपका गैस भी बिगड़ सकता है और आपको भी लग सकता है, इसलिए जाली पर हमेशा भूनें, आप देख सकते हैं। तो देखिए बैंगन भी अच्छे से भुन गया है। इसी के साथ ये लहसुन, टमाटर, और बीच-बीच में आपको इसे पलटते भी रहना है। देखिए टमाटर को भी मैंने दोनों तरफ अच्छे से इसे पलटा है और देख सकते हैं अच्छे से ये सेक गया है। अब देखिए सारी चीज़ें अच्छे से सेक गई, पूरी ऊपर से काली काली हो गई है तो बैंगन भी। अब चलिए हम चेक भी कर लेते हैं कि अंदर तक ये सिके कि नहीं। तो ये नाइफ़ यानी कि चाकू डालकर देखें, देखिए आसानी से डल रहे हैं सभी चीज़ों के अंदर, यानी सिक गए। अब इसे हम साइड में रख देंगे। फिर से मैंने एक गैस को ऑन कर लिया, एक बाउल रख दिया है और इसमें मैं डाल रही हूँ पानी। तो यहाँ पर देखिए मैंने सिर्फ एक कप जितना पानी डाला, इसके अंदर एक बड़ा चम्मच गुड़ और एक चम्मच जितनी इमली। इन दोनों को ना हमें दो से तीन मिनट तक लगभग पकाना है, क्योंकि ये जो गुड़ इमली का पल्प है हम ये चटनी में डालेंगे, इसे काफ़ी चटपटी चटनी होगी। यहाँ पर दो से तीन मिनट हो गए हैं और ये पककर तैयार है, तो इसे साइड में रख दे। जब ये बाहर रखकर अच्छे से आपको ठंडा कर लेना है। जब ये ठंडी हो जाए ना तो देख सकते हैं इमली को ना इस तरह से मसलना है और देख सकते हैं इस तरह से इमली को मसलने के बाद ये इसके छिलके आपको निकाल लेने हैं। तो ये जो गुड़ इमली का पल्प है वो हम चटनी में डालेंगे। तो अब इसे हम साइड में रख देंगे। उसके बाद मैंने एक बाउल ले लिया है और इसके अंदर हम ये भुने हुए बैंगन, लहसुन की कली और टमाटर ये डाल देंगे। और उसके ऊपर का जो ये काला काला छिलका है ना वो हमें निकाल लेना है। जितना हो सके निकाल ले, थोड़ा बहुत रह जाता है तो कोई बात नहीं, इससे स्वाद काफ़ी अच्छा आएगा। तो देख सकते हैं इस तरह से बैंगन का निकाल लिया और काफ़ी आसानी से पूरा छिलका निकल भी जाता है। टमाटर का भी निकाल लेना है। और ये जो लहसुन की कली डाली थी इसके छिलके निकाल कर लहसुन को आपको डाल देना है इसके अंदर। देखिए लहसुन को छील कर बाउल के अंदर ही डालें। अब ये दोनों बैंगन के हम डंठल निकाल लेंगे, क्योंकि डंठल हमें नहीं चाहिए चटनी में।
और अब क्या करेंगे, इसके अंदर मैं डाल रही हूँ सबसे पहले बारीक कटा हुआ प्याज। तो दो बारीक कटे हुए प्याज है, इसके अंदर स्वाद के अनुसार नमक, आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, गुड़ इमली का पल्प मैंने डाल दिया है। और हाथों की मदद से इसे मिलाना है, चम्मच की मदद से मिलाएंगे ना अच्छे से मिक्स नहीं होगा, तो हाथों की मदद से मसलते जाओ और अच्छे से इसे मिला लीजिए। देख सकते हैं इस तरह से मिलाने के बाद अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ थोड़े से धनिया के पत्ते और इसे मैंने फिर से मिक्स कर लिया है। तैयार है ये बढ़िया सी आंध्रा स्टाइल baingan ki chutney। बहुत ही चटपटी मज़ेदार लगती है। रोटी या फिर पराठों के साथ ले या फिर आप इसे राइस के साथ भी ले सकते हैं। काफ़ी बेहतरीन लगती है, बनाने में भी खूब आसान है। तो ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट्स बताइएगा कि ये आपको baingan ki chutney कैसी लगी है। अच्छी लगी तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलती हूँ। Thank you for watching.